हिंदी व्याकरण की एक और वीडियो जिसके अंदर 10 क्वेश्चन आपके सामने आएंगे और ये CTET के अंदर और सुपर टेट के अंदर आपके एग्ज़ाम के लिए रामबाण तैयारी से कम नहीं है। 100% पास होने की गारंटी हम आपकी लेते हैं अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़ते हैं और अपने 100% एफर्ट लगाकर वो चीज़ें देखते हैं जो डायरेक्ट आपके एग्ज़ाम में आती हैं। तो इस वीडियो को बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं की है तो जल्दी से कर लीजिए। दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट इंस्टॉल कर चुके हैं तो आप भी कर लीजिए और सब्सक्रिप्शन लीजिएगा, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन हमारी ऐप के मॉक टेस्ट के अंदर से आएंगे जो बाइलिंगुअल आपको मिल जाते हैं, नोट्स, पीडीएफ वगैरह सब कुछ। चार लोगों ने सब्सक्रिप्शन लिया, आज लिया महेश भोए ने, कल लिया था प्रणव कटारिया, आनंद कुणाल और पटेल केशवेंद्र गंगवार ने। तो आप भी लीजिएगा, आपका एग्ज़ाम जो है क्लियर होना लगभग तय होगा। चलिए दस क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, जीतने की इच्छा वाला, जो व्यक्ति जीतने की इच्छा रखता है उसके लिए क्या शब्द होगा? जिजीविषा, जिघ्रषा, जिगित्सा या जिज्ञासु? आंसर बताइए क्या होगा। देखिए ये बहुत ही आप जो है जीतने की इच्छा वाला शाब्दिक अर्थ जिज्ञासु कहलाता है, लेकिन जीने की चाह वाला शाब्दिक अर्थ जिजीविषा कहलाता है। याद रखना, आप जिजीविषा और जिज्ञासु में कम जो है कंफ्यूज ना हो जाएं। तो यहाँ पर इसका आंसर तो होगा जिज्ञासु, यानी कि जो जीतने की इच्छा रखता हो। ठीक है, जीतने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु और जीने की चाह वाला जिजीविषा। तो जिजीविषा आंसर नहीं आएगा, जिजिक्षु आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विनयपूर्वक की जाने वाली प्रार्थना क्या कहलाती है? आवेदन, अनुमति, निवेदन या मन्नत? बताइए, विनयपूर्ण की जाने वाली प्रार्थना। देखिए, जिन शब्दों का प्रयोग अनेक शब्दों के स्थान पर किया जाए ऐसे शब्दों को एकार्थी शब्द या एक शब्द कहते हैं। तो ये एकार्थी शब्द का क्वेश्चन है आपका। और जैसे विनयपूर्ण की जाने वाली प्रार्थना को हम निवेदन बोलते हैं, क्या बोलते हैं? निवेदन बोलते हैं। ऐसे ही अधिकार से की जाने वाली प्रार्थना को हम आवेदन बोलते हैं तथा स्वीकृति देने को अनुमति और मन की इच्छा को मन्नत बोलते हैं। ये चारों चीज़ें मैंने आपको बता दी, लेकिन आंसर यहाँ पर क्या होगा? निवेदन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। दूसरों के दोष देखने वाला क्या कहलाता है?
आलोचक, छिद्रान्वेषी, ईर्ष्यालु, निदक, बताइए। देखिए जैसे मैंने बताया एकार्थी शब्द का ये भी क्वेश्चन है। देखिए दूसरों के दोष देखने वाला होता है छिद्रान्वेषी, जो दूसरे के छिद्रों का अन्वेषण करता है कि दूसरे के अंदर कितने छेद हैं। ठीक है, चलिए दूसरों की बुराई करने वाले को आलोचक बोलेंगे और ईर्ष्या करने वाले को ईर्ष्यालु। तो तीनों अलग चीज़ हैं। दोष देखने वाला छिद्रान्वेषी, बुराई करने वाला आलोचक और ईर्ष्या रखने वाला ईर्ष्यालु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द बताइए। देखिए अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, वही सेम क्वेश्चन आपके लिए। देखिए ऐसा क्यों करते हैं हम? देखिए भाषा के कई शब्दों के स्थान पर एक शब्द बोलकर हम भाषा को प्रभावशाली और आकर्षक बनाते हैं। ठीक है, जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो वो जितेंद्रिय कहलाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, आग का अंधा नाम नयन सुख, लोकोक्ति का क्या अर्थ है? देखिए लोकोक्ति का अर्थ है नाम के अनुसार गुण न होना। इसका मतलब होगा जैसा नाम है वैसा गुण न होना। जैसे कि उसका एक प्रयोग करके देखिए तो जैसे कि बताएं कि उसका नाम सुखी राम है लेकिन वो हमेशा दुखी ही रहता है। तो ऐसे ही आंखों के अंधे का नाम नयन सुख, यानी कि गुण के विरुद्ध नाम होना, नाम के अपोजिट होना, है ना। वैसे मान लीजिए <laughs> अब ज़्यादा ही ग्रोस हो जाएगा यार, कोई बात नहीं, एग्जाम्पल नहीं देता हूँ, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, आंख का काजल चुराना, इसका मतलब क्या होता है? प्रिय वस्तु देखकर सुख प्राप्त करना, सामने से देखते देखते माल गायब कर देना, बेबसी का भाव प्रकट करना, या मृत्यु उपरांत मनुष्य का सब कुछ छूट जाता है। देखिए सामने से देखते देखते माल गायब कर देना, आंख का काजल चुराना, ठीक है ना। चलिए अब देखिए, देखिए इसमें आंख का काजल चुराना, जैसे उदाहरण दूं कि रवि ने देखते देखते उसका सामान, रवि के देखते देखते उसका सामान गायब हो गया, जैसे किसी ने उसकी आंखों का काजल चुरा लिया हो। ये जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, ठीक है। जैसे कि प्रिय वस्तु को देखकर सुख प्राप्त करना, तो इसको क्या बोलेंगे? इसके लिए अगर एक, एक शब्द बोले इस मुहावरे के लिए, प्रिय वस्तु को देखकर सुख प्राप्त करना, इसका मतलब होता है आंखें ठंडी करना। क्या कर रहे हो? आंखें ठंडी, यानी कि प्रिय वस्तु देखकर सुख प्राप्त कर। सामने से देखते देखते माल गायब करने का मतलब आंख का काजल चुराना। अगर आपसे पूछे बेबसी का भाव प्रकट करना, इसका मतलब क्या होगा? देखिए इसका मतलब होगा अधर काटना।
अगर आपसे पूछे मृत्यु उपरांत मनुष्य का सब कुछ छूट जाता है, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा अपमरे जग प्रलय। क्या होगा ये? कई बार ये आपसे पूछ लिया जाता है तो आपको लिखना है अपमरे जग प्रलय, यानी कि अपने मरने के बाद तो चाहे जग प्रलय हो जाए पूरी दुनिया पर, किसको पड़ी है। और बेबसी का भाव प्रकट करना, अधर काटना, और इसको हमने क्या बोला था? आंखें ठंडी करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आप लोगों का कूप मंडूक। इसका मतलब क्या है? देखिए कूप मंडूक का मतलब होता है सीमित जानकारी रखने वाला, कुएं का मेंढक। का मतलब क्या हुआ? कुएं का मेंढक। देख लो जी मेंढक जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। चलिए देखते हैं प्रफुल्लित को कैसे लिखा जाता है, मुझे बताइए। देखिए शुद्ध वर्तनी का मतलब है भाषा के शब्दों को सही अल्फाबेटिकली आप लिखें, लिखने की रीति को ही आप जो है वर्तनी बोलते हैं। और प्रफुल्लित का मतलब क्या होता है? प्रफुल्लित का मतलब होता है खुश होना। आज मैं बहुत प्रफुल्लित हूँ, तुम्हारी विजय ने मुझे बहुत प्रफुल्लित कर दिया है वत्स। इसका मतलब है कि तुम्हारी जीत ने मुझे बहुत खुश कर दिया है। तो प्रफुल्लित क्या होता है? प्रफुल्लित ऐसे लिखा जाएगा। अब देख लो कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक है यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है निम्न में से सही वर्तने वाले शब्द का चयन कीजिए। ये भी सही वर्तनी वाला है भाई, बताइए कौन सी सही वर्तनी है इसकी। देखिए स्रोत यानी कि रिसोर्स, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है? ये भी शुद्ध वर्तनी वाला है। अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति का मतलब क्या होता है? अभिव्यक्ति का मतलब होता है एक्सप्रेशन। ठीक है, तो अभिव्यक्ति कैसे लिखते हैं आप? अभिव्यक्ति, ऑप्शन नंबर बी भी यहाँ पर बिल्कुल ठीक होगा। तो आज की ये वीडियो देखो कितनी इंटरेस्टिंग लगी आपको। और इससे पहले मैं आठ वीडियो और करवा चुका हूँ और CTET के लिए आपका कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिसकी तैयारी हम नहीं कर रहे हो। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों तक पहुँचाएँ हमारे चैनल को भी। और जैसा मैंने कहा कि ऐप के अंदर हमारे जो मॉक टेस्ट हैं, यहाँ तक वीडियो देख लिए तो आप हमारे ऐप के अंदर जितने भी मॉक टेस्ट नोट्स पीडीएफ हैं उनको ज़रूर जो है पढ़ें।
आपको डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट के अंदर लिंक मिल जाएगा हमारी ऐप का, अकाउंट बनाएं और सब्सक्रिप्शन ले जैसे इन स्टूडेंट्स ने लिया है, और मैक्सिमम चीज़ें आपकी ऐप के अंदर से ही आ जाएंगी आपके एग्जाम में। तो चलिए दोस्त, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते ज़रूर रहना है, ठीक है। और एक बात का आपको और विशेष ध्यान रखना है जो मैं आप लोगों से कहता हूँ कि ये जो हिंदी भाषा की जो पैसेज है उसको डेली आप एक बार करने की कोशिश करें, क्योंकि हिंदी भाषा के अंदर पैसेज आप लोगों का टाइम निकाल कर लेकर जाती है, और पैसेज को अगर आपने काफ़ी जल्दी कर लिया तो आपके लिए टाइम भी बच जाता है एग्ज़ाम के अंदर उन सब्जेक्ट में जिनके करने में आपको ज़्यादा टाइम लगता है। तो हिंदी को हम जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करेंगे एग्ज़ाम में, ताकि टफ चीज़ों के लिए टाइम निकाल सके। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। जैसा मैंने कहा, ऐप इंस्टॉल करने की कीजिएगा और अपने नंबर जितने आए उतना कमेंट करके नीचे लिखिएगा। नेक्स्ट वीडियो का वेट ज़रूर कीजिएगा।